नमस्कार, sm news में आपका स्वागत है। मेरा नाम है कोमल और आप देख रहे हैं sm news. आज हमारे चैनल के जो मुख्य अतिथि हैं वो हैं फौजी जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Ram Mehar Malik जी। मलिक जी, आपका हमारे शो में स्वागत है।
धन्यवाद कोमल।
सर, आज आप, आज मेरा सबसे बड़ा सवाल ये है कि आजकल इंडिया में police सेफ नहीं है। कहते हैं कि police हमारी सेफ्टी के लिए, लेकिन अगर वही सेफ नहीं है तो इस देश का क्या होगा। अभी दो नवंबर को हुए हादसे में police को काफ़ी चोट आई है, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
कोमल, ये एक्चुअली बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है इस देश में। बहत्तर साल में ये पहली बार हुआ है, ऐसा कभी नहीं हुआ है। यानी देश के जो मेन मुख्य जो कानून की रक्षा करने वाले या कानून का जो न्याय दिलाने वाले, वो दोनों आपस में भिड़ गए। ये बहुत ही दुखद है और इसका मैं एकमात्र कारण मानता हूँ नकारात्मक राजनीति को। अगर राजनीति देश की सही होगी तो ऐसी घटनाएँ नहीं होंगी, क्योंकि अब क्या है ना, इस नकारात्मक राजनीति में क्या दिक्कत है, हर वक्त हर आदमी को टेंशन बनी रहती है, कोई ना कोई चिंता बनी रहती है अपने आप में, क्योंकि चारों तरफ देख रहे हैं कोई लूट रहा है देश को, कोई यानी भ्रष्टाचार में इतने लिप्त हैं, कोई गलत हरकतें कर रहा है, एक दूसरे के साथ में लड़ाई झगड़े कर रहे हैं, तो वो टेंशन हर एक को बनी रहती है। बेशक घर से आदमी अपने अपने काम पर आते हैं, अपनी नौकरियां करने जाते हैं, व्यापार करने जाते हैं, मगर उनकी टेंशन कभी ख़त्म नहीं होती, चिंता उनकी बरकरार रहती है, क्योंकि नकारात्मक राजनीति का जो माहौल है। और ये ख़ास करके वैसे तो बहत्तर साल से आज तक पूरे इसमें जितने भी राजनीतिक दल आए हैं उन्होंने दुकानें चलाई हैं, व्यापार किया है उन्होंने राजनीति में, राजनीति को राजनीति नहीं समझा है। लेकिन अब ये पिछले पाँच साल से तो बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है, बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। और ये जो सरकार है ये तो मतलब मैं समझता हूँ सबसे निकम्मी सरकार साबित हुई है। इससे निकम्मी सरकार आज तक इस देश को नहीं मिली है। ये खुलेआम दादागिरी कर रहे हैं, खुलेआम बिल्कुल तानाशाही चला रहे हैं, लूट रहे हैं और आपको बता भी रहे हैं कि नहीं हम ईमानदार हैं। ईमानदारी का सर्टिफिकेट भी खुद ही ले रहे हैं। ये ये बहुत दुखद है, बहुत दुखद बात। और हालांकि ये बड़ी गंभीर चिंता है, ये इनको सोचना चाहिए कि देशवासी जिस दिन सवाल पूछेंगे तो इनको जवाब देना होगा। तो ये बहुत दुखद है। और ये इनका जो ये वकीलों का और police का जो ये हादसा हुआ है कोमल, मैं इससे बहुत दुखी हूँ, मैं बहुत आहत हूँ, क्योंकि इससे हमारे देश की बदनामी हो रही है, बाहर बदनामी हो रही है। ये बातें छिपती थोड़ी हैं, ये बातें हर जगह जाएंगी, पूरे पूरी धरती पर, पूरे विश्व में जाएंगी ये। तो ये सचमुच दुखद है, ऐसी घटना नहीं होनी चाहिए थी। वकील हैं हमारे, पढ़ा लिखा वर्ग है, उनके ऊपर बहुत कुछ निर्भर करता है देश का, तो न्यायालय के वो हिस्सा हैं, तो थोड़ा सा वो भी अपनी तरफ से अपनी शिक्षा का वो दिखाएं, माहौल जो है अपने बर्ताव में उनकी भी नज़र आना चाहिए। और police भी जो कानून के रखवाले हैं उन्हें भी संयम से काम लेना चाहिए। तो मैं इन दोनों को ये सलाह दूंगा कि ये हरकत अब जो हुई है बहुत दुखद हुई है, लेकिन मेहरबानी करके ऐसा दोबारा ना हो। और सरकारों से मैं हैं, सरकारें ये निवेदन करने लायक तो नहीं है, सब नकारात्मक सरकार बैठी है वहाँ, निकम्मी सरकार बैठी है, लेकिन अब क्या करें, वो बैठी हैं, इसलिए मैं उनसे निवेदन करूंगा कि मेहरबानी करके ये माहौल अपना घटिया राजनीति बंद करें, नकारात्मक राजनीति बंद करें, और जो देश में आपस में जो नफरत का माहौल फैला रखा है उसको प्रेम के माहौल में बदली करें। तो मैं मैं इस अंत में यही कहूँगा कोमल, ये जो भी घटना हुई है बहुत दुखद हुई है। जय हिंद।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।